तो दोस्तों स्वागत आपके अपने चैनल सिविल साइड विजिड में तो अगर मैं बात करूँ गर की कंस्ट्रक्शन में जो सबसे कॉस्टली चीज और सबसे इंपोर्टेंट चीज यो यूज होती है वो क्या है वो है स्टील और स्टील अगर अच्छा यूज किया अपने हो एक तरीका होता है कि उसका बनने का तरीका क्या है मतलब अगर मैं बात करूँ LRF Furnace Technology यह टेकनोलजी ऐसी होती है अगर इस तरीके से स्टील बनता है तो उसकी क्वालिटी अच्छी होती है तो आज इस वीडियो में हम इसी बे बात करेंगे यह आपसे इंटरव्यू मे आपको बताने वाला हूं लेकिन उससे पहले सबसे पहले मैं बता दू LRF है क्या वो होता है लेडल रिफाइनिंग फरनेस देखो अगर आप अपनी गर की कंस्ट्रक्शन का बले बिल्डर हो तो आपको जुरूर पता होना चाहिए कि स्टील प्रड्यूस कैसे होता है अगर हम समझते हैं एक TMT स्टील वार को हम तभी एक अच्छी क्वालिटी का कहेंगे जब उसमें जो सल्फर और फॉस्पर होता है वह एक अच्छी क्वांटिटी में हो अगर हम बात करें अगर ज़्यादा प्रॉपोर्शन में उसमें फॉस्पर और सल्फर रहेगा तो उ simple भाशा में मैं समझाता हूँ ductility काफी बच्चों को नहीं समझाएगा या non-technical person है जो उसको नहीं समझाएगा ductility क्या हो गया मारा जैसे मारा steel होता है उस पे जब load डलेगा तो वह पहले थोड़ा bend होगा deform होगा फिर उसके बाद failure होता है अगर steel brittle बन गया दो वर्ड यूज होते हैं steel के case में अच्छी quality चेक करने के लिए ductile और brittle जो steel ductile रहेगा कुछ हद तक तो वह एक अच्छा steel है वह पहले deform होगा थोड़ा bend होगा और आपको संकेत देगा कि आपका slab या जो भी structure है गिरने वाल है अगर steel brittle बन गया अगर उसमें chemical composition अच्छे से नहीं हुई बियो sulfur की बात कर रहा है या जो भी chemical है steel brittle हो गया वह कोई आपको sign नहीं देगा कोई warning नहीं देगा एक दम से वह structure steel तूट जाएगा और LRF जो टेकनोलजी है LRF furnace टेकनोलजी जो है यह improve करती है steel की quality को कैसे उसको refine करके और hitting process में देखो इसको और simple तरीके से मैं समझाता हूँ जो LRF furnace होती है उसको use किया जाता है जो temperature होते है उसको raise किया जाता है और जो metal होता है वो पिगल रहा होता है तो उसी दोरान उसकी जो chemical composition होती है उसको adjust कर लिया जाता है और जब chemical composition को adjust कर लिया तो जैसा steel आपको चाहिए जितनी strength, जितनी quality उसको आपको set करनी है वो आप easily कर सकते हो देखो इस पूरे process का निचोड simple सा निकलता है कि जब क्या हो रहा है देखो मतलब जब उसको melt किया जा रहा है steel को और इस process में इस ladder में उस जो उसका chemical composition होता है मतलब chemicals को control कर लिया जाता है और जब chemicals को control कर लिया और उससे त्यार होता है एक अच्छी quality का TMT bar और यही TMT bar जिसमें grade आपको 500 grade मिल जाएगा 550 grade मिल जाएगा और यह बड़े बड़े project में use किया जा रहा है infrastructure जैसे होगे airport होगे bridge होगे, canals होगे, dams होगे इतनी बड़ी-बड़ी buildings बन रही है इनी के दम पे और अगर इस technology को LRF technology जो use की जा रही है यह नए-ने जो steel bar अभी आ रहे है जिनकी नए-ने technologies जो companies use कर रही है अगर वो steel use करते हो तो गर को strength भी मिलती है life भी बढ़ती है और भी काफी चीजें हो जाती है अब क्या करते है इसको समझते है जो LRF technology है इससे क्या improve होता है सरीय में वो समझते है जो LRF का most important चीजी है वो है इसकी जो ductility रहती है जहां weldability है वो बहुत अच्छी हो जाती है मतलब आप steel को अच्छे से use कर सकते हो proper उसमें जब कोई भी अगर load पड़ता है या कुछ दिक्कत आती है तो जल्दी वो fracture नहीं होगा जहां हम weld करते हैं कुछ उसमें दिक्कत नहीं आएगी इतनी जल्दी जो steel LRF ही technology से बनता है तो वो एक अच्छा TMT steel बार निकलता है मतलब high quality degrade का जो ductile steel समय है क्योंकि वो ये जो LRF technology है वो follow करती है ES code 1786 उसकी हसाब से पूरा composition बनता है पूरे chemical जो composition रहती है वो पूरी control वे से की जाती है और एक अच्छा steel बनके निकलता है और इसी में मैं एक बात जोडता हूँ जो इसी technology से LRF technology से steel बनता है वो है methane steel TMT 600 grade तो ये जो steel है वो इसी technology से बनाया जा रहा है और large quantity में इस समय बड़े बड़े infrastructures में bridges में, malls में ये use किया जा रहा है और देखो methane steel जो है इसी LRF technology है इसी process से बन रहा है तो इसमें जो 600 grade बनता है TMT बार का वो एक अच्छा result देता है इस पे एक वीडियो में पहले भी लाया रहा था methane steel पे, अगर आपको उसके बारे में और जाना है methane steel के बारे में उसमें मैं description में video डाल दूँगा जिसमें मैंने complete detail methane steel के बारे में दी थी और एक अच्छा product इस समय construction में use किया जा रहा है काफी companies इसको use कर रही है तो अगर आप सोच रहे हो गर की construction में तो आप इसको अपना option बना सकते हो